हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अगर जियो पेमेंट्स बैंक में आपने अगर अपना account open कराया है तो आप अपने जियो पेमेंट्स बैंक का अपना अकाउंट डिटेल्स और आईएफएससी कोड कैसे देख सकते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने जियो पेमेंट्स बैंक में अपना account open नहीं किया है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके आप वीडियो को देख सकते हैं और अपना account open कर सकते हैं कि कैसे कैसे आपको account open करना है। मैंने उस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में समझाया है कि अकाउंट कैसे ओपन करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हमें अपना जियो पेमेंट्स बैंक का account number और आईएफएससी कोड देखने के लिए हमें अपना माई जियो ऐप्स ओपन कर लेना है। तो मैं माई जियो ऐप्स ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने माई जियो ऐप्स ओपन कर लिया है और आप देख सकते हैं ऊपर में जो हमें बहुत सारा ऑप्शंस हो रहा है, हमें इसे इसको स्लाइड कर देना है। तो मैं इसको स्लाइड कर लेता हूँ और हमें यहाँ पे जो बैंक वाला ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जियो पेमेंट्स बैंक जो है मैंने ओपन कर लिया है और हमें यहाँ पे आप देख सकते हैं my account का जो ऑप्शन आ रहा है, हमें हमारा जो account number है यहीं पे हमें सामने में शो कर रहा है। तो अगर आपको इसको और भी डिटेल में देखना है तो हमें यहाँ पे जो प्रोफाइल वाला सेक्शन आ रहा है उस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मैंने जियो पेमेंट्स बैंक का जो प्रोफाइल वाला सेक्शन था उसको ओपन कर लिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा account number है जो यहाँ पे मुझे शो कर रहा है और मेरे जो जियो पेमेंट्स बैंक का आईएफएससी कोड है मुझे यहाँ पे शो कर रहा है और उसका एक यूनिक रिलेशनशिप नंबर जो होता है वो भी शो कर रहा है। और आप यहाँ पे अपना पूरा डिटेल्स देख सकते हैं, आप अपना एटीएम कार्ड देख सकते हैं, अपना पैन कार्ड और अपना मोबाइल नंबर जो जो भी आपने दिया हुआ है पूरा डिटेल्स यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो अगर आप भी अपने जियो पेमेंट्स बैंक का अपना account number और आईएफएससी कोड निकालना चाहते हैं तो आप इसी तरीके से निकाल सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।